हलो एवरिवान मैं हूँ तरुना और मैं लाती हूँ आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़ेवे कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियोज अभी कल राट के न्यूज में ही मैंने देखा कि भारत और चीन की सेनाओं के पीच फिर से अरुनाचल प्रधेश के बॉर् यूज कर सकते हैं नौर्मली हम कर लेते हैं पर यह पिल्कुल कलत है नोग छोग करना हात अपाई करना मुक्टे से बार-बार मारना या पुष्टेहनी लडाई इंग्लिश में इन सभी जगडे के लिए एक अलग स्पेसिफिक वर्ड है और आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही वर्ड पताने जा रही हूं इंग्लिश में तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं अभी जैसे मैंने आपको बताया कि भारतिये और चीनी सेना के बीच दुआंग में हाता पाई हुई या थक्का मुक्के हुई तो यहां पर हाता पाई या थक्का मु की इसके लिए जो हम एंग्लिश वर्ड यूज करेंगे वह है स्कफल स्कु डबल एफ ल इसकाफल एंडियन चाइनीज टूप्स पॉट इंटू इंटू अ स्कॉफल इन तुवांग यहां पर स्कफल का यूज हमने अजा नाउन किया है स्कफल का यूज हम एजा वर्ड भ यहां जो गॉट के था जो कम की कर रहे थे नोक फर न यह वाल की आर्ग्लिश को जो करना कि आरीटी को ऐगर पॉट है हो चोटी मोटी पातों पर जगड़ा करना तो हम उसे बोलते हैं कि बाल की खाल निकाल रहे हो या नोख छोक करना तो उसे English में हम बोलते हैं bigger they are always bigger with each other over their personal problems वे हमेशा अपने vertical problems समस्याओं के ऊपर नोख छोक करते थे या उसकी बाल की खाल निकालते थे अब आपने boxer को देखा है वो किसी को मुक्के से मारता ही जाता है मारता ही जाता है जिसे हम बोलते हैं कूट दिया उसको कूटना तो यहां पर मुक्के से बार-बार मारना इसे English में क्या बोलेंगे इसे हम English में बोलेंगे वर्मल तो हिट समवन और सम्थेंग रिपिटेटली स्पेशली विट्यों फिस्ट अपनी मुठी को बंद करके किसी को बार-बार मारना रिपिटेटली मुक्के से मारना तो उसे हम बोलते हैं परमल तो बॉक्सर परमल हार्ड ऑन हेस ओपोनेंट्स बाक मुक्य अपने विरोधी के पीट पर बार-बार मुक्य से प्रहार किया या बार-बार मुक्य से मारा तो यह है पुष्टैनी जगडा और प्रोलॉंग और ट्रॉड और ट्रिप्योट इस्पेशली यह न जो जमीन जाय्दात होते हैं उससे रिलेटेट होता है तो यहां पर पुष अनुज had a long standing foot with his uncle द्रंगा फसाथ यह भी एक तरह का जगडा ही है जो एक crowd के द्वारा किया जाता है शेहर की या किसी देश की किसी जगे की शांती को भंग करने के लिए तो उसे हम बोलते हैं द्रंगा फसाथ द्रंगा फसाथ के लिए जो हम English word यूज़ करते हैं वो है र riot a lot of property was damaged during the riots गंगो के तो रान बोहत से संपत्त्ती का नुक्सान हुआ था रख कोली कांड होता है रख कोली कांड पहुता है रख केचार बारेश की पहुचार द्र॥ की पहुचार या कोली की पहचार से बचने में सफल रहें अब यूथ के दौरान जब तो पक्षों के पीछ लडाई होती है तो उसे हम बोलते हैं combat fight नहीं combat there was a fierce combat between the two sides तौनों पक्षों के पीछ फीशन यूथ हुआ battle actually military conflict between two or more forces military forces which is well defined in duration मतलब एक limited time duration में limited area में और limited resources के साथ लड़ा जाता है तो उसे कहते हैं battle Hindi में मतलब यूथ होता है he lost his only brother in the battle Hindi में war का मतलब यूथ हुआ पर जो वह होता है न वो सिफ military forces के पीछ में नहीं होता है वो ideologies के पीछ में भी होता है governments के पीछ में भी होता है बहुत सारा destruction होता है चांद माल की हानी होती है remember world war one and world war two example the war has claimed thousands of lives युथ ने हजारों लोगों की जान ली है चगड़ा करना पिल्कुल अच्छी बात नहीं है चाहे वो आपस में हो या तो कुटों के पीछ हो या तो कंट्रीज के पीछ में हो यह हमेशा नुकसान ही पहुचाता है और उससे related vocabulary जानना बहुत जरूरी है आज का वीडियो आपके लिए interesting होने के साथ informative भी होगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें साथ में अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए बेल आइकन को प्रेस करना म आपके थार आप जो